बिहार में पंचायत चुनाव को लेकर की कवायत अब तेज हो चुकी है राजनिर्वाचन आयोग के तरफ से आदर्श आचार सहीता की गाइडलेंज को और भी इसपस्ट कर दिया गया है साफ तोर पर कहा गया है कि मद्दान के दिन मद्दाताओं को वहन से लाने वाले उमिद्वार पर कारवाई की जाएगी साथी इसे आदर्श आचार सहीता के उलंकन माना जाएगा आपको बता दें कि राज निर्वाचन आयोग के तरफ से साफ तोर पर कहा गया है कि किसी भी मद्दाताओं को उमिदवार के तरफ से किसी भी तरह का इनाम या रश्वत नहीं देना है अगर फिर भी कोई उमिदवार ऐसा करता है तो उस पर सक्त से सक्त कारवाई होगी बिहार में होने वाले पंचायत चुनाओं को लेकर राज निर्वाचन आयोग ने आदर्श आचार सहीता की गाइडने को और भी इसपस्ट किया है पंचायत चुनाओं के दौरान वोटर्स को गिप्ट देने या फिर उन्हें प्रभावत करने वाले उमिदवारों के खिलाब आयोग कड़ा एक्शन लेगा मदाताओं को रश्वत या इनाम देने पर उमिदवारों के खिलाब कारवाई का निर्देश आयोग ने दिया है इतना ही नहीं मदान के दिन मोटर्स को गाड़ीयों से बूत दक लाने पर भी उमिदवारों के खिलाब कारवाई की जाएगी राजनिलवाचन आयोग पर सभी जिलों को आदर्श आचार सहीता का पालन कराने के लिए दिशा निर्देश जारी किया गया है आयोग ने कहा है कि सभी उमिद्वारों को आचार सहीता का नियम पुर्वग पालन करना होगा आयोग के मुताबिक उमिद्वारों को ऐसे सभी कारियों से पढेच करना चाहिए जो बिहार पंचायत राज अधिनियम 2006 के तहट अपराद की श्रेवी में आते हो इस अधिनियम के मुताबिक ऐसे कोई भी पोस्टर, टाफलेट या बैनर निकालना जिसमें स्टैंप या प्रकाशक का नाम और पता नहीं हो उसका इस्तिमाल नहीं किया जाएगा साथी साथ विरोधी उमिद्वार के उपर इस तरह के जूटे आरोग वाले बैनर पोस्टर के इस्तिमाल पर भी रोग होगी शुराब बंदी के बावजूत ब्यार में शुराब का इस्तिमाल लोग करते हैं लेकिन पंचाय चुनाव में अवैद शुराब के इस्तिमाल को लेकर राज निर्वाचन आयोग भी सब्त है आयोग ने इस पस्ट तौड पर कहा है कि किसी भी उमिद्वार की तरफ से अगर गैर कानूनी शुराब खरीदी जाएगी या पर उसका इस्तिमाल कड़ाया जाएगा तो उन पर कानूनी कारिवाई की जाएगी आयोग इस सयारी में है कि वो सभी उमिद्वारों से ये शपत पत्र ले पाए कि उनके द्वारा शुराब बंदी कानून को नहीं तोड़ा जाएगा तो तमाम अटकलों के बीच आखिर का रभ बिहार में पंचाय चुनाओ आयोजित हो ही जाएगे हाला कि कयास लगाया जा रहा है कि अगस्त से सब्तम्बर तक भिहार में पंचाय चुनाओ संपन कर दिये जाएगे अब राजिवाचन आयोग में आदर्श आचार सहीता को की गाइडलेंग्स को और भी इस परस्ट कर दिया है साथ तौर पर कहा गया है कि कोई भी उमिद्वार जो है किसी भी मद्दाता को किसी तरह का रिश्वत या इनाम या गिफ्ट नहीं देगा अगर कोई ऐसा करता है तो फिर उस पर कारवाई की जाएगी फिलाव में इतना ही आप बने रहें फर्स्ट प्यार चार्कर के साथ धन्यवाद